Well, hey guys, hello and welcome to Niti Shiksha and this is Mihir Thakur and welcome back to another video. और आज की वीडियो में लोग बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। जैसा कि आप लोग शुरू से जानते हो कि इंडिया के अंदर में रिजर्वेशंस एक काफ़ी ज़्यादा सीरियस मुद्दा रहा है। ऐसे में अभी रिसेंटली एक और बहुत ही ज़्यादा हिस्टोरिकल और इम्पॉर्टेंट बिल पास किया गया है। Yes, that is one twenty seventh Constitutional Amendment Bill 2021। It is also known as OBC Bill 2021। और इस बिल के बाद जो है वो चेंजेस जो है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट लेवल पे करी गई हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे इस बिल के बारे में, हिस्ट्री से लेकर के और प्रेजेंट तक डिस्कस करने वाले हैं। दो तीन केसेस है उसको भी समझेंगे, क्योंकि इस बिल को समझने के लिए आपको हिस्ट्री में थोड़ा जाना पड़ेगा। तो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से हम समझने वाले हैं इस लेक्चर के अंदर में, जो बहुत ही शॉर्ट भी होगा और बहुत ही कंसाइजली तरीके से हम बात करेंगे। केसेस देखेंगे और साथ ही साथ इस बिल को थोड़ा हिस्ट्री में जाकर के मंडल कमीशन के कुछ रिपोर्ट्स देखेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे इस बिल के प्रेजेंट में क्या-क्या चेंजेस हुई हैं, क्योंकि प्रेजेंट अगर डायरेक्ट मैं बता दूं तो थोड़ा कंफ्यूजन आपको हो सकता है, तो कंफ्यूजन ना हो इसलिए थोड़ा सा आपको इतिहास में चलना पड़ेगा। तो शुरू करते हैं आज के वीडियो को without any further delay. So let's begin. देखो, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस बिल के बारे में कि ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि देखो one twenty seventh Constitutional Amendment Bill 2021, OBC Bill 2021 भी इसको आप कह सकते हो। इसको अभी रिसेंटली जो है लोकसभा के अंदर में पास कर दिया गया है। 10 अगस्त 2021 को इसको पास किया गया। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बात ये आपको याद रखना है कि विदाउट एनी ऑब्जेक्शन इस बिल को पास करने के लिए, मतलब जब यह बिल इंट्रोड्यूस करी गई थी लोकसभा के अंदर में, ठीक है, आ, तब इस बिल पे एक भी तरीके का ऑब्जेक्शन नहीं दिखा गया। जब इस पे वोटिंग हुई तो किसी भी तरीके का अगेंस्ट में वोट नहीं पड़ा। तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है एक कह सकते हो आपकी रेयर चीज़ देखने को मिली। देखो अमेंडमेंट में क्या होगा ये आप थोड़ा मोटा-मोटा भी समझ लो कि the amendment seeks to restore the power of state government to identify the OBC that are socially, educationally backward classes. तो ऐसी जो भी OBCs की इस क्लासेस के लोग हैं, इसके लिस्ट को तैयार करने की पावर जो है वो स्टेट के पास दे दी गई है। इसमें अगर वोटिंग की बात करें कि यानी कि अभी जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2021 का जो वोट हुआ, इसमें देखो 386 वोट जो इसके फेवर में पड़ी और अगेंस्ट में जो वोट पड़ी है वो जीरो है। तो ये बहुत ही ज़्यादा एक कह सकते हो आपकी रेयर चीज़ देखने को मिली है कि ज़ीरो वोट के साथ अगेंस्ट में ये पास कराया गया। तो फुल मेजॉरिटी के साथ इस बिल को पास करवाया गया है। अब हम लोग थोड़ा इस बिल को समझने के लिए पीछे चलते हैं, थोड़ा मंडल कमीशन के बारे में जान। ओके, तो अब हम लोग बात करेंगे बैकग्राउंड में मंडल कमीशन के बारे में। मंडल कमीशन क्या थी, मंडल कमीशन को थोड़ा जान लेते हैं और इस चीज़ से कैसे रिलेट करेगा ये आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। देखो मंडल कमीशन को 1979 में जो है वो बनाया गया था।
मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट उस वक्त हमारे कंट्री के अंदर में थी। इन्होंने एक सेकेंड बैकवर्ड क्लास कमीशन को अपॉइंट किया था, जिसके चेयरमैन थे वीपी मंडल जी, ठीक है। वीपी मंडल को इन्होंने चेयरमैन बनाया और इन्होंने इस कमीशन को ये काम दिया कि वो इन्वेस्टिगेट करें एस ई बी सी जो भी हमारे कंट्री में है उसके कंडीशंस को, कि वो किस कंडीशन में अपना जो है वो लाइवलीहुड जो है वो चला रहे हैं, ओके। यानी कि socially and educationally backward classes के लोगों के कंडीशंस को देखने के लिए। और उसके बाद जो है इनको मेजर सजेस्ट करना था, मेजर का स्पेलिंग यहाँ पे सॉरी मिस्टेक है, मेजर यानी कि M E A S U R E, ठीक है। ये वाला मेजर्स इनको सजेस्ट करना था गवर्नमेंट को, ताकि वो उनके कंडीशंस को एडवांस कर पाए और भी ज़्यादा। देखो उसके बाद 1980 में एक साल बाद इस कमीशन ने अपना रिपोर्ट सबमिट किया गवर्नमेंट को, और इन्होंने 1980 में ये आइडेंटिफाई किया कि, कि 3743 कास्ट जो है वो एस ई बी सी की हमारे इंडिया में आती है, यानी कि इतनी कास्ट जो है इस कैटेगरी में फॉल कर रही थी, ओके। अगर हम इसको इंडिया के पॉपुलेशन से जो है कंपेयर करते हैं तो ये ऑलमोस्ट 52% इंडिया का टोटल पॉपुलेशन हो जाता है, जिसके अंदर भी हम एस सीज एस टीज को हटा करके बात कर रहे हैं, यानी कि सिर्फ ओ बी सीज की बात कर रहे हैं, ओके। अब देखो मंडल कमीशन ने कुछ रिकमेंडेशन दी थी सरकार को, उसमें से एक सबसे बड़ा मेजर रिकमेंडेशन था कि इन्होंने कहा कि ओबीसीज के लिए 27% रिजर्वेशंस जो है वो गवर्नमेंट जॉब्स में होनी चाहिए, ओके। तो ये रिकमेंडेशन जो है वो आ, मंडल कमीशन के द्वारा दी गई। फिर 1990 में क्या हुआ कि मंडल जो है, मंडल कमीशन का ये रिपोर्ट जो है वो मंडल केस के नाम से सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया, ठीक है। अब उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि 27% जो रिजर्वेशन है वो वैलिड है, ठीक है, वो ठीक है, आप दो, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसको आप 50% से एक्सीड नहीं कर सकते, यानी कि 50% से बढ़ा नहीं सकते, एक्सेप्ट जब तक कि अनटिल एंड अनलेस कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन ना हो जाता हो, यानी कि आप नॉर्मल कंडीशन में 27% ही रखोगे और कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन होता है, सर्कमस्टांसेस होती है ऐसी, तब आप उसको 50% से एक्सीड कर सकते हो, उससे पहले बिल्कुल भी नहीं। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने कही। देन उसके बाद क्या हुआ कि एक परमानेंट स्टैट्यूटरी बॉडी बनाई गई, शुड बी एस्टैब्लिश, जो कि एग्जामिन कर पाए the complaints of over inclusion, यानी कि अब देखो एक बॉडी बनाई गई, एक इंस्टीट्यूशन बनाया गया जो स्टैट्यूटरी था, ठीक है, गवर्नमेंट के द्वारा, यानी कि मंडल केस के बाद, ताकि वहां पे कंप्लेंट कर पाए लोग या फिर कोई भी अथॉरिटीज कि ओवर इंक्लूजन तो नहीं हो रहा है, यानी कि जिनको हमको नहीं डालना चाहिए एस ई बी सी के क्लासेस में, एस ई बी सी के क्राइटेरिया कैटेगरी में, उनको भी तो नहीं डाला जा रहा है। या फिर अंडर इंक्लूजन के लिए भी कंप्लेन करना, यानी कि जिसको हमको डालना चाहिए उसको भी हम डाल रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो ये सभी जो भी कंप्लेंट थी उसको कंप्लेंट सुनने के लिए, वहाँ दर्ज करवाने के लिए एक परमानेंट स्टैट्यूटरी बॉडी बनाई गई। ओके, उसके बाद देखो इंदिरा साहनी केस हुआ, ठीक है। तो इंदिरा साहनी केस, देखो काफ़ी सारे केसेस हैं जो बहुत ही लैंडमार्क लैंडमार्क केसेस हैं, उसमें काफ़ी लैंडमार्क जजमेंट आई है सुप्रीम कोर्ट की। तो एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू के लिए आपके लिए वो सारे केसेस जो है इम्पॉर्टेंट हो जाएंगे। जैसे कि अभी मैंने मंडल केस बताया, इंदिरा साहनी केस है, केशवानंदा भारती केस है, अ, फिर गोलकनाथ केस है, ये काफ़ी सारे केसेस हैं। अगर आप कहोगे तो उस सारे केसेस के ऊपर मैं एक सेपरेट लेसन लेकर के आ जाऊंगा जिसमें मैं सारे केसेस को, अ, बहुत ही ब्रीफली और बहुत ही कंसाइजली तरीके से एक्सप्लेन कर दूंगा, तो वहाँ से आपका वो कवर हो जाएगा। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं इंदिरा साहनी जजमेंट की। देखो उसके बाद मंडल केस के बाद जो परमानेंट बॉडी बनी, उसके बाद इंदिरा साहनी का जजमेंट आया इस केस का, और उसमें गवर्नमेंट ने एक रामनंदन कमेटी को स्टैब्लिश किया, ठीक है, स्टैब्लिश किया ताकि वो क्रीमी लेयर के क्राइटेरिया को जो है डिफाइन कर पाए कि क्या क्राइटेरिया रहेगी जो हम लोगों को क्रीमी लेयर के कैटेगरी में रखेंगे, क्रीमी लेयर, ठीक है। उसके बाद इन्होंने इस कमेटी ने अपने 1993 में अपना रिपोर्ट सबमिट किया और ये रिपोर्ट जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा एक्सेप्ट कर ली गई, ठीक है, एक्सेप्ट कर ली गई। याद रखना कि रामानंदन कमेटी को जो है वो बनाया गया था इंदिरा साहनी जजमेंट के बाद। उसके बाद 1993 में इन्होंने अपना रिपोर्ट सबमिट किया कि किस कैटेगरी पे, सॉरी, किस क्राइटेरिया पे हम जो है क्रीमी लेयर को कैटेगरी कैटेगराइज करेंगे, और उसके बाद गवर्नमेंट ने इनके रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट कर लिया। तो क्रीमी लेयर का जो है क्राइटेरिया रामानंदन कमेटी के द्वारा तय किया गया। फिर जो है national commission for backward classes, इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ। देखो इसका एस्टैब्लिशमेंट कैसे हुआ, 1993 में ही, ठीक है, 1993 में ही एक पार्लियामेंट में कानून पास करवाई गई, एक्ट पास करवाया गया, और उसके बाद national commission for backward classes को स्टैब्लिश किया गया, जिसके अंदर इसको स्टैट्यूटरी बॉडी का स्टेटस दिया गया। याद रखना जब ये 1993 में एक्ट के द्वारा बनाया गया था तो इसको स्टैट्यूटरी बॉडी का स्टेटस दिया गया to identify who would come under OBCs as SEBC, ताकि ये कमीशन जो है ये आइडेंटिफाई कर पाए कि कौन सी ओबीसीज के लोग जो है एसईबीसी के क्राइटेरिया में फॉल करेंगे। यानी कि ओबीसीज में भी क्रीमी लेयर अलग हो गए जो कि रामानंदन कमेटी के द्वारा आएंगे, और जो है एसईबीसी के लिए जो है वो national commission for backward classes ये डिसाइड करेंगे कि कौन लोग जो है यहाँ पे इस क्राइटेरिया में फॉल करेंगे। याद रखना।
फिर क्या हुआ, 2018 में एनसीबीसी को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया। देखो 1993 में स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया गया था, उसके अकॉर्डिंग इसको बनाया गया था। फिर बहुत लंबे समय बाद 2018 में एनसीबीसी को 102 यानी कि 102nd Constitutional Amendment Bill pass करवा करके जो एक्ट बनाया गया था 102 Constitutional Amendment Act, इसके अकॉर्डिंग जो है एनसीबीसी को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दिया गया। साथ ही साथ इस अमेंडमेंट के साथ जो है इस कमीशन के फंक्शंस एंड पावर को भी बढ़ाया गया था, याद रखना। उसके बाद 102 जो अमेंडमेंट हुआ था इसी के साथ जो है कुछ आर्टिकल्स भी नए ऐड किए गए थे। Article 338 बी और Article 342 ए। ओके, देखो ये सभी Article जो है इसमें ऐड किए गए 102 अमेंडमेंट के बाद। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, एक इंपॉर्टेंट नोटिस मैं यहाँ पे देना चाहूंगा। अभी तक जितने भी अमेंडमेंट के साथ नए नए आर्टिकल्स जुड़ करके टोटल Article कितने हुए हैं हमारे संविधान के अंदर में, इस पे मैंने एक सेपरेट और बहुत ही ब्रीफली एक सही तरीके से मैंने समझाया हुआ है कि किस अमेंडमेंट के बाद कौन सी Article आई, कितनी Article रिपील कर दी गई और ख़त्म कर दी गई, ऐड कैसे कैसे नए Article हमारे संविधान में होते चले गए और लास्ट में कितना Article हमारे संविधान में टोटल हो गया। अब देखो ये कानून नया पास होगा, 127 वाला जो अभी बिल है ये पास होगा तो ये कानून बनेगा। अब ये कानून बनेगा तो आपको याद रखना है कि 105वां ये संविधान संशोधन हो जाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा आपको कि ये कैसे हो जाएगा, 127वां संविधान बिल है, यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल बिल है, अब ये जब पास होगा तो 105 पे कैसे आ जाएगा। तो ये भी जब ये कानून बन जाएगी तो मैं फिर से सेम टॉपिक पे एक नया लेक्चर बनाऊंगा जिसमें मैं फिर से डिस्कस करूंगा सारे प्रोसेस को, यानी कि जब से हमारा संविधान बना और जब अभी जो है इस प्रेजेंट में जो कानून पास होगी, क्योंकि इसमें भी जो है कुछ क्लॉजेस जो है वो अमेंड करे जाएंगे, इसमें भी जो है कुछ अमेंडमेंट में जो है नए नए Article ऐड करे जाएंगे, तो फिर से Article हमारे संविधान का बढ़ने वाला है। तो जब ये कानून बन जाएगी तो मैं फिर से एक नया उस टॉपिक पे सेपरेट लेसन बना दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों को इसमें थोड़ी बहुत कंफ्यूजन है, वो लेक्चर जाके देखो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऊपर आई बटन में भी है। अब बढ़ते हैं इस लेक्चर में आगे। ओके, नाउ अब हम लोग बात करेंगे कि 102nd Constitutional Amendment Act में चेंजेस क्या-क्या हुई थी। इस पर हम लोग डिस्कस करते हैं कि देखो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, मेन यहाँ पे एक ओवरऑल समझो कि जो ओबीसी का लिस्ट बनाने वाला पावर था वो स्टेट से लेकर के सेंटर को दे दिया गया था। कैसे? उसके बाद इस अमेंडमेंट एक्ट के बाद प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो हैं वो एक आखिरी पावर होंगे, फाइनल ऑर्डर उन्हीं का होगा कि किस लोगों को वो एसईबीसी के कैटेगरी में डालेंगे। लेकिन President of India in consultation with the governor specify the SEBC।
ये गवर्नर के साथ कंसल्टेशन करने के बाद जो है वो एसईबीसी के क्राइटेरिया को फॉल करेंगे, फिल करेंगे, इस कैटेगरी में लोगों को डालेंगे। This took the power of state government to maintain their own list of OBCs, यानी कि ये जो अमेंडमेंट एक्ट हुआ था इसमें स्टेट गवर्नमेंट के पावर को ले लिया गया था। लेकिन इससे पहले क्या होता था, इस अमेंडमेंट एक्ट से पहले क्या होता था कि जो सेंटर होती थी, जो स्टेट होती थी, मतलब स्टेट और सेंटर्स के अलग-अलग सेपरेटेड जो है ओबीसीज के लिस्ट मेंटेन करे जाते थे, बनाए जाते थे। यानी कि स्टेट गवर्नमेंट में कोई जॉब होती थी तो वहाँ पे स्टेट लिस्ट को फॉलो करके लोगों को जो है उसमें रिजर्वेशन दिया जाता था। सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई जॉब होती थी तो सेंट्रल गवर्नमेंट अपने अकॉर्डिंग जो है वहाँ पे उसको रिजर्वेशन देती थी। ये याद रखना। यहाँ तक समझ में आ गया, बात क्लियर है, कोई डाउट नहीं है I think. अभी रिसेंट के कुछ सिनेरियो अगर हम देखते हैं तो देखो, मराठा रिजर्वेशन वाला जो अभी मुद्दा था, ये कुछ दिनों पहले काफ़ी ज़्यादा जो चर्चा में चल रहा था, इसका केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट ने एक फाइनल जजमेंट दिया था 5 मई 2021 को, ठीक है। 5 मई 2021 को इन्होंने एक जजमेंट दिया। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक सौ सेकेंड अमेंडमेंट जो है, यानी कि वन हंड्रेड सेकेंड अमेंडमेंट जो है Constitutional Amendment Act, ये बिल्कुल बिल्कुल वैलिड है, बिल्कुल सही है। And only central government have power to identify SEBC of OBCs. यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि one hundred second Constitutional Amendment Act में जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर गई थी ओबीसी की लिस्ट मेंटेन करने वाली, एसईबीसी की लिस्ट मेंटेन करने वाली, मराठा केस के जो जजमेंट में भी सुप्रीम कोर्ट ने 5 मई 2021 को यही जजमेंट दिया कि यस, ये जो कानून बना था वन हंड्रेड सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट वाला, वो बिल्कुल सही है और स्टेट के पास पावर ओबीसी लिस्ट को मेंटेन करने की नहीं है, ये पावर जो है वो सेंटर के पास है और सेंटर के पास ही रहेगी। लेकिन इसके बाद जो है वो प्रोटेस्ट शुरू हो गई। अब प्रोटेस्ट सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जो है वो बिल्कुल एकदम एग्जैक्टली तो नहीं होती है, लेकिन लोग जो है थोड़ा बहुत प्रोटेस्ट करने लग गए थे। सुप्रीम कोर्ट के मान मर्यादा का ख्याल रखना पड़ता है, ठीक है, उनके जजमेंट का ख्याल रखना पड़ता है, इसलिए उनके फैसलों को डायरेक्ट जो है वहाँ पे विरोध नहीं किया जा सकता है, मतलब नहीं करते लोग, क्योंकि ये जो बहुत आ, सोचा समझा जो है इनका जजमेंट होता है, कॉन्स्टिट्यूशनल जजमेंट ही होता है। ओके, तो यहाँ पे क्या हुआ कि लोग इस जजमेंट से सहमत नहीं थे, कह सकते हो आप। तो फिर क्या हुआ आगे देखते हैं अब हम। ओके, तो जब इस जजमेंट से लोग वहाँ पे सहमत नहीं थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे, उसके बाद जो है वो वहाँ पे लोकसभा के अंदर में एक नए बिल का इंट्रोडक्शन हुआ, जिस बिल का नाम था 127th Constitutional Amendment Bill 2021। अब हम जानते हैं इस बिल के ड्राफ्ट में क्या-क्या था जो लोकसभा से पास कर दी गई।
राज्यसभा से अभी नहीं करी गई है, याद रखना। It is 127th Constitutional Amendment Bill है अभी ये, ठीक है, अभी बिल है, लेकिन जब ये बिल पास हो जाएगी तब ये क्या बन जाएगी, 105th Constitutional Amendment Act 2021 बन जाएगा, ठीक है। इस बिल में क्या होगा कि जो स्टेट गवर्नमेंट है, अभी जैसे मैंने पहले आपको बताया कि 102nd Constitutional Amendment के बाद जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट पावर चली गई थी, तो उसको अब जो है इस अमेंडमेंट के बाद स्टेट गवर्नमेंट को वापस से पावर दे दी जाएगी ताकि वो ओबीसीज के एसईबीसी वाले लिस्ट को तैयार कर पाएं। एंड देखो इस अमेंडमेंट में जो है वो कौन-कौन से आर्टिकल्स में अमेंडमेंट करी जाएंगी और कौन-कौन से आर्टिकल ऐड करी जाएंगी ये जान लो थोड़ा सा। It will amend article 342 A, यानी कि 342 का जो ए है क्लॉज उसका सब क्लॉज 1 एंड 2 इसमें अमेंडमेंट करी जाएगी। And add new clause in article 342 A में तीसरा नंबर का क्लॉज जो है वो ऐड करा जाएगा, जो कि ऑथराइज करेगा स्टेट को उनके स्टेट लिस्ट की एसईबीसी की जो स्टेट लिस्ट है उसको मेंटेन करने की पावर को ऑथराइज करेगा स्टेट्स को। Okay, and this will consequently amend the article 336 का क्लॉज 26 एंड 338 बी का क्लॉज 9, इसमें भी अमेंडमेंट करी जाएंगी, चेंजेस लाई जाएंगी। The state will have directly notify with, अब देखो क्या है ना कि पावर मिलने के बाद स्टेट के पास इतना पावर रहेगा कि वो बिना किसी के परमिशन के खुद से एक अपना, अ, एसईबीसी का जो है वो लिस्ट तैयार कर सकते हैं। वहां पे उनको किसी सेंटर की भी परमिशन नहीं लेनी पड़ेगी और ना ही जो है वो एनसीबीसी यानी कि National Commission for Backward Classes की कोई भी तरीके की ग्रांट्स लेनी पड़ेगी, किसी भी तरीके का स्टैंप मोहर वगैरह कुछ लगाना पड़ेगा। तो टोटल पावर जो है वहां पे दी जाएगी स्टेट को। देखो जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि ऑपोजिशंस ने किसी भी तरीके का क्रिटिसिज्म भी नहीं हुआ था इस बिल को लेकर के, ना ही कोई ऑब्जेक्शंस आई थी, लेकिन हाँ डिमांड तो जरूर थी। डिमांड ऐसा कह सकते हैं कि ऑपोजिशंस की तरफ से एक मिनिस्टर्स ने पूछा कि अब जो है 50% सीलिंग को रिमूव कर दिया जाए रिजर्वेशंस के ऊपर से, 50% का जो कैप लगाया गया उसको रिमूव कर दिया जाए। तो इंदिरा साहनी का केस में कोर्ट ने कहा था कि that the limit can be increase only in special circumstances, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था इस केस के जजमेंट में कि 50% का जो है रिजर्वेशन कैप यानी कि 50% से एक्सीड आप नहीं कर सकते हो अनटिल एंड अनलेस कि कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस हो। ठीक है, ये चीज़ इंदिरा साहनी केस में करी गई थी, लेकिन ऐसा डिमांड जो है वहां पे ऑपोजिशन की तरफ से रखा गया कि 50% सीलिंग को, कैप को जो आप रखें उसको हटा दो, अब तो आप ऐसा कर सकते हो। तो social justice and empower ministers doctor Virendra Kumar ये कहें कि देखो गवर्नमेंट को ये मुद्दा पता है, government is aware about it, लेकिन हम इस पे एग्जामिन करेंगे बाद में, अभी जो हम लोगों को बिल पास करवाना है उस पर हम लोग फोकस करें हैं, लेकिन इस वाले भी, इस वाले जो आपने, अ, डिमांड रखा है इस पे भी हम लोग कंसीडर करेंगे, इस पे भी हम लोग एग्जामिन करेंगे। And now central government will not collect. उसके बाद देखो एक और क्वेश्चन करी गई थी कि अब जो है वो central government, caste based data census को जो है वो बनाएगी कि नहीं, मेंटेन करेगी कि नहीं, यानी कि कास्ट बेस्ड जो सेंसस होता है कि किस कास्ट में कितने लोग एस सी बी सी में आएंगे, ऐसा सेंटर जो करती थी वो करेगी कि नहीं। तो अब गवर्नमेंट कही कि नहीं, अब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो नहीं करेगी, अब ये काम जो है वो स्टेट गवर्नमेंट का है, अब सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा कोई भी काम नहीं करेगी। सो फाइनली हम लोगों ने इस अमेंडमेंट में जितनी भी चीज़ें हो सकती थी, जितनी भी चीज़ें थी, क्या-क्या चेंजेस हैं, क्या-क्या हिस्ट्री है, क्या प्रेजेंट है, सभी चीज़ों पर डिस्कशन कर लिया। आई होप आपको सारी चीज़ क्लियर हो गई होंगी। अगर कोई क्वेरीज है कमेंट बॉक्स में पूछो, I will definitely try to solve your queries. और अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, ऐसी वीडियोस रेगुलर आती रहती है हमारे चैनल पे। चैनल विजिट करो, काफ़ी ज़्यादा कंटेंट वहाँ आपको मिलेंगे एग्जाम प्रिपरेशंस के लिए, और साथ ही साथ बहुत सारे नॉलेजेबल वीडियोस भी मिलेंगे। सो आई होप आपको वीडियो पसंद ही आया होगा। लाइक ज़रूर कर देना, जितना हो सके उतना शेयर करो। See you in the next one. Goodbye, take care. Mihir Thakur signing off.